दोस्तो आप सबी का फिर से एक बार यूणिक इनफॉर्मेशन आपके इस वीडियो में स्वागत है इस वीडियो में हम जानेंगे किर्णी खराब होने के संकेत दोस्तो किर्णी शेरिल का एक ऐसा अंग होता है जो शेरिल से विशाक्त पदार्तों को छान कर पेशाप के रूप में निकालने में मदद करता है और उसी के साथ रक्त को साप करने का भी काम करता है किर्णी आमतोर पर हमारी लाबरवाई का शिकार होती है दोस्तों हमारी किणि शेरीर के बीचो बीच कमर के पास होती है यह अंग मुटी के बराबर होता है हमारे शेरीर में दो किणिया होती है अगर एक किणि पूरी दरब से खराब हो जाए तो भी शेरीर ठीक चलता रहता है रुदे के द्वारा पंप किये गए रक्त का 20% किड़नी में जाता है यहां यह रक्त साप होकर वापस शेरिर में चला जाता है इस तरह से किड़नी हमारे रक्त को साप कर देती है और सारे टॉक्जिन्स पेशाप के जरीए शेरिर से बाहर कर देती है हमारी खराब जिवन शेरि और कभी-कभी दवायों के कारण किड़नी के उपर बुरा प्रफाव पड़ता है किड़नी के विमारी के बारे में सबसे बुरी बात यह है कि इसका पता प्रतम अवस्ता में नहीं चलता है जब ये अंतिम अवस्ता में चला जाता है तब इसका पता चलता है इसलिए इसको silent killer भी कहा जाता है इसलिए किड्नी के विमारी के प्रतम अवस्ता को समझने के लिए उसके लक्षनों के बारे में पता लगाना बहुत ही जरूरी है तो दोस्तों सबसे पहले इसके जो संकेत रहते है जो लक्षन रहते है ये जानना बहुत ही जरूरी है ताकि इस तरह की problems create न हो तो कौन-कौन से लक्षन है हम जानेंगे पेशाप करने की मात्रा और समय में बदलावाना पेशाप की मात्रा बढ़ जाना या एकदम कम होना पेशाप का रंग बदल जाना पेशाप का रंग गाड़ा हो जाना या रंग में बदलावाना बार बार पेशाप आने का असहास होना बार बार पेशाप आना या उसकी मात्रा बढ़ जाना पेशाब करते वक्त दर्द महसुस होना क्योंकि जो यूरिली ट्रैक्ट रहता है उसमें संक्रमन हो जाता है इसकी वज़स से पेशाब करने में बहुत दर्द होता है पेशाब करते वक्त जलन महसुस होना पेशाब करते वक्त रक्त का आना जाग जिसे फॉम जैसा बेशाब आना, किड्नी में सुजन आना, अतरिक्त थकान और कमजोरी आना, चिल्चिलापन और एकागरता में कमी आना, हर समय ठंड महसुस होना किड्नी के बीमारी के कारण जो अनिमिया का रोग होता है, उससे गर्म परिवेश में भी ठंडक महसुस होती है, तोचा में रैशेश और खुजली आना, ये सभी लक्षन किड्नी के खराब होने के है, उसी के साथ जो दूसरे लक्षन है उसमें नीद नहीं आना और आधी रात को जागना उठना, उसी के साथ जो आमारे शरीर में आरबिसी रहते हैं, उसकी संख्या कम होना, उसी के साथ जो आमारा फेस रहता है, स्कीन रहती है, उस पे हॉइट स्पॉट निर्मान होना, ये भी इसका संकेत है, उसी के साथ शरीर में पानी की मात्रा कम होना, मुहूं से बदबू आना, दुरगंद्य आना, रिस्पारेशनरी जो हमारी सिस्टीम रहती है, उसमें भिगाड आना, लंग्स के प्रॉब्लेम्स के रेट होना, उसी के साथ शरीर पर पसीना ज्यादा तोर पर आना, ये भी इसका लक्षन है, उसी के साथ पैर्द और कंबर में दर्द महसूस होना, दर्द निर्वान होना ये भी इसके लक्षन है, तो ये सभी लक्षन और संकेत किड्नी खराब होने के हैं, तो अकुर्पया करके, आप इस सभी संकेतों को और संकेतों पर आप आवाइड मत किएगा, अगर आप ये सभी संकेत आवाइड करोंगे, तो इसका नतीजा आपको भुगदना पड़ेगा, तो इसके लिए रामबान उपाया हमने दिया है, उसके लिए वीडियो भी दिया है, जरूर एक बार वो वीडियो देखेगा, और जरूर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब पीजेगा, दोस्तो धन्यवाद,